वो कह रहे हैं हम वापस लेने जा रहे हैं। तो 12 जून को, जब हम 4 जून को सांसद बने, 12 जून को हमने विधानसभा से इस्तीफा दे दिया। उसी दिन हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष माननीय Akhilesh Yadav जी ने भी 12 को दिया। ये इस्तीफे दोनों माननीय विधानसभा अध्यक्ष सतीश महाना द्वारा स्वीकार हो गया और ये नोटिफिकेशन हो गया। नोटिफिकेशन की सूचना UTTAR PRADEsh के चुनाव आयोग को और संबंधित सबको हो गई और सीट वैकेंट हो गई। तो जब सीट वैकेंट हो गई तो इसको अंग्रेजी में कहते हैं इन्फ्रक्चुअस। इन्फ्रक्चुअस कोई भी रिट हो, कोई भी हो, वो इन्फ्रक्चुअस माने खत्म हो गई। तो जिसने रिट दायर किया था, it was his moral duty कि जब हमने इस्तीफा दिया और सीट वैकेंट हो गई, उसी समय उसको अपना रिट वापस ले लेना चाहिए था। और अब मॉरल ड्यूटी भी थी, 4 महीना बीत गया और उन्होंने नहीं लिया, तो हमारी तो मॉरल जीत हो गई। और अब वो कहते हैं हम लेने जा रहे हैं। अरे भाई, 4 महीना पहले से सीटियाँ खाली है, उस समय क्या थी? तो ये लोगों में कहना, हमारे नेता ने तो कहा है कि जंग टाला जंग हारा, तो BJP जंग टाली है, BJP हारेगी। और Samajwadi Party ने हमारे बेटे अजीत प्रसाद को उम्मीदवार बनाया है उस सीट से जिस सीट पर हमें वहाँ की महान जनता ने जिताया था पैंतीस पैंतीस हजार वोट से, और हम पर विश्वास करती है। और इस विश्वास से Samajwadi Party का उम्मीदवार मेरा बेटा हजारों हजार वोट से जीतेगा। एक इतिहास, एक चर्चा पूरे प्रदेश और देश में चल रही।
सर, क्या वजह लग रही है आपको कि पिटीशन वापस नहीं लिया गया इतने दिनों बाद भी, और आपकी तैयारी Milkipur को लेकर क्या है, क्योंकि आपके बेटे खुद प्रत्याशी हैं?
बहुत तैयारी है, बहुत प्रत्याशी है, प्रत्याशी इतनी है कि भारतीय जनता पार्टी की जमानत नहीं बचेगी। हम्म।
तो वजह क्या लग रही है कि Milkipur, अ, सीट पर जो है वो तारीख नहीं घोषणा की गई और अब पिटीशन वापस लेने गए?
वो, वो तो हमने कह दिया ना, क्यों डर रहे हैं ना। अरे भाई, जब 4 महीना पहले सीट खाली हो गई थी, मामला इन्फ्रक्चुअस हो गया था, तो उनको वापस लेना चाहिए था कि नहीं? आप बताइए, लेना चाहिए। अब वो काम जो आज कह रहे हैं और उसको होना चाहिए, तो वो अपनी मॉरल ड्यूटी से पीछे हटे हैं और हमारी मॉरल जीत हुई है। और चुनाव में Samajwadi Party का हमारा बेटा अजीत प्रसाद इतने वोटों से जीतेगा कि एक इतिहास बनेगा और चर्चा का विषय केवल UTTAR PRADEsh में नहीं सारे देश में चर्चा होगी। और माननीय नेता माननीय Akhilesh Yadav का जो लोगों के प्रति विश्वास है, जनता का विश्वास हमारी पार्टी पर, हमारे नेता माननीय Akhilesh Yadav पर विश्वास बढ़ता जा रहा है और भारतीय जनता पार्टी के प्रति विश्वास घटता जा रहा है। आने वाला दिन माननीय Akhilesh Yadav जी UTTAR PRADEsh के मुख्यमंत्री बनेंगे और 27 में ये Milkipur की जीत का रास्ता 27 तक इतना ऊंचा हो जाएगा कि भारतीय जनता पार्टी का सफाया हो जाएगा और माननीय Akhilesh Yadav के नेतृत्व में UTTAR PRADEsh की एक वेलफेयर स्टेट की जो परिकल्पना की सरकार होती है उसका गठन होगा और नौजवानों को रोजगार मिलेगा।
आखिरी सवाल है कि बाबा गोरखनाथ कह रहे हैं कि हम चुनाव जीत कर दिखाएंगे और जवाब जो है Awdhesh Prasad को देंगे, ये कह रहे हैं, और BJP भी लगातार Milkipur को लेकर आश्वस्त दिख रही है।
ऐसा है, वोट तो जनता देगी ना, वोट तो जनता देगी, जनता तो नहीं कह रही है ना अपने मुंह से राष्ट्रपति बने, उसका क्या मतलब है? कोई मतलब नहीं है।
बहुत शुक्रिया बातचीत के लिए। देखिए, साफ तौर पर कहना है कि Milkipur को लेकर Samajwadi Party की पूरी तैयारी है और जीत कर Samajwadi Party Milkipur सीट आएगी। कैमरा पर्सन देवेंद्र के साथ स्वाति पाठक, Bharat Samachar, दिल्ली।